विने या विने पीटक आपने अगर धंगी थोड़ी सी भी जानकारी है तो आपको पता चलेगा कि जो बिक्कू और बिक्टुनी है यानि जो मंक्स हैँ या जो नंस है या जो बिच्चु हैं या बिक्चुनी है या जो भगवान बुद्द के टीचर है या जो पाली पढ़ते समय, जो चीवर पहन के इस्टुटेंट पाली पढ़ते हैं, वो कुछ नियमों में बंदे होते हैं, उनके जो नियम हैं, उनको विने बोलते हैं, विने की पूरी एक किताब है, जिसको विने पीटक बोलते हैं, विने उन तीन मुख्य भागों में से ए बिकु के जो चरिया है जो पूरे दिन उनको करना होता है उसके नियम बाद में तीन भाग हो गए सुत्ष पीटक दो भागों में मदल गया एक सुत्ष जो आम होते हैं और एक अभी धम पीटक अभी धम का मदल है जो खास तोर से मन का और जो सरीर का यानि कि नाम और रूप का जो साइन्स और विग्यार है वो अभी धंग में आने लगा यहां हम विने पीठ की बात करेंगे बेसिकली जो विने हैं भिक्कु की आचार सहिता यानि कोड बोलते हैं भिक्कु के मंग्स के कोड औफ कंडेक्ट बोलते हैं यह बहुत important होते हैं जितने दुनिया में भिक्कु हैं वो इससे बंदे हुए होते हैं यह भगवान बुद्ध ने जब धंग को जाना जब बोधीन को प्राप्त होई और बोधी प्राप्त होने के बाद में जब संग बनना सुरू हुआ तो जैसे जैसे संग बनता गया वैसे वैसे संग में क्योंकि संग में जो आते थे वो पहले सिदे और साधे लोगी आते थे वो कोई पैदा ऐसी भिक्कुत होते नहीं थे तो वो आ रहे हैं और भगवान उनको पढ़ा रहे हैं तो उनमें लड़ाई, जगडे, उठना, बैठना, खाना, पीना, चलना, बात करना, चीत करना, ये सारे नियम उनमें डबलब किये भगमान बुद्धने, ये देखती हुई, ये सारे practical हैं कि विपसना साधना में कौन से नियम साहक हैं, कौन से नियम मुख प्राप्त में, नि बान प्राप्ति में नुकसान होता है, किस से फायदा होता है, तो सारे नियम जैसे जैसे समस्य आती गई भिकुर संग के अंदर, वैसे वैसे वो नियम बनते गई, और वो नियम फिक्स होते जले गई, पर्मानेट बलकुल नहीं रहे, क्योंकि भगवान बुद्धने अप उतने चलते हैं, उसको इस्थर बात बोलते हैं, वो अभी तक इस्थर हैं, तो इसलिए उसको इस्थर बात बोलते हैं, या थेर बात बोलते हैं, थेर और इस्थर एक ही बात होती है, और एक वो जो कुछ बदले थे, उनको महासांगी किया है, महायानी बात बोलते हैं, तो इसलिए यहां फिक्स वालों की बात करेंगे, वो जादा वाले भी कोई खास नहीं, छोटे मोटे फेर में बदलते हैं, धम एकी है, बुद्ध एकी है, जो पढ़ाया है वो सब एकी है, रास्ता वही है, मुख प्राप करने का रास्ता वही है सभी का, और सभी बुद्ध के अ अनुयाई हैं, अंडाउटी, इसमें कोई शक नहीं है, कोई बुद्ध के अलावा उनका कोई उपास से है भी नहीं, कोई टीचर है भी नहीं, कोई अभी तक ऐसा विक्ति हुआ ही नहीं, जो बुद्ध से ज़्यादा जानकार हो, यो बता सके, तो यहां विने का जो मेरा पताने का नियम है या जानकारी है वो इसलिए है क्योंकि आपको ये पता चले कि जो भिक्कु और जो भिक्कुनी आपके यहां आता है या जिसको जो बिहार में आपको मिलता है या जो रास्ते में आपको जाता हो दिखाई देता है वो कितने नियमों से बंधा होता है कितनी म maintain रहे, बढ़े और समझे और जब आप किसी भिक्कू से भिक्कूनी से बात करें, तो देखें कि भिक्कू कितने बंदे हुए नीमों में जो भगवान बुद्रे बनाए हैं, कितनी अच्छी तरह से आप से विवार करते हैं और कभी आप अगर भिक्कू का जीवन जीएं दस दिन के लिएं, पांच दिन के लिएं, एक दिन के लिएं, एक महने के लिएं कर सकते हैं जब चाहें जब तो आपको आसानी हो कि भिक्कू के नियम पर चलने के लिए तो आपको भिक्कू के नियमों का बिक्रुनी के नियमों का पता होना चाहिए इसलिए यहाँ विने के नियम जो 227 और जो 311 है वो मैं आपको एक एक करके एक एक करके बताऊंगा बिसिकली जो विने सब्द है विने में वी निकाल दीजिए तो ने रह जाता है ने का मतलब है धंग या पद्दती या तरीका या मैनर यानि कि जो कोई चीज हम करने का धंग है या पद्दती है उसको पाली में ने बोलते हैं और अगर उसमें विसेश लगा दें विसेश को सेश हटागे खाली वी दे जाता है विसेश का मतलब है कोई खास चीज लगा दें तो वो वी और नय बन जाता है विने बन जाता है यानि खास तरह से जो पद्दती है खास पद्दती इसलिए बोलते हैं क्योंकि विने का मतलब विने जो नियम है वो भिक्को और भिक्रुणों के लिए ही विसेश रूप से बनाए गए है और किसी पर लागू नहीं होते यानि विनय जो अगर कहीं विनय की हम बात करेंगे तो इसका मतलब इस्टेट फारवर्ड है कि वो भिक्कु और भिक्कुनी के नियम है जो उनकी चरिया के दिन चरिया के नियम है जो उनके धम सीखने के नियम है उस नियम की बात हम कर रहे है तो विसेश हो गया इसलिए विनय हो गया तो विनय हम इसलिए उसको विनय बोलते है विनय में जब विनय के नियम बनते हैं और विनय के नियम आते हैं तो विनय में सबसे पहले जो आता है वो आता है निदान निदान को इंग्लिस में कहें तो confession बोलते हैं जो बाद में इसाई मत्में भी गया निदान जैसे कहते हैं कि कोई समस्य आगे उसका निदान करना है या वो हमने उसका निदानी करना कर लिया है या वो बात खराब होगे थी मगर हमने उसको निदान कर लिया है निदान का मतलब एक confession है दिक्कोर भिक्ड़ियों में कोई समस्य आती है तो उसको निदान बोलते हैं निदान करते हैं वो confess करते हैं उसकी meeting होती है उसको उपोसत भी बोलते है बेसिकली उपोषट का असली मतलब वही है जहां वो अपनी कम्यों को पूरा करते हैं उपोषट करते हैं जो सीखा है तो उसको वहाँ वो उपोषट में बैठते हैं ये प्रिकरिया महिने में दो बार अपनाई जाती है एक जो 14 होती है काली 14 यानि बलैक वाला 14 डे और एक होता है पूर्णमा यानि फुल मून डे उस दिन वो सारे भिक्कों हाँ बैठते हैं तो सबसे पहले निदान का प्रोसेस होता है उसके बाद में फिर भिक्कों के लिए आठ तरह का प्रोसेस और है जो पाराजिक है, संगादीसेस है, एनियत है, निसग्य है, पाचित्य है, पाचित्य है, पाचित्य है, पाचित्य है, पाटी देश्रिय है, सेख्य है और अधी करण है और महिलाओ के लिए एक कम होता है महिलाव के लिए एनियत नहीं होता क्योंकि एनियत भिक्कु के लिए होता है ये जब एनियत के वारे मैं जिक्र करूँगा तब मैं आपको बताऊंगा तो सबसे पहले निदान आएगा उसके बाद में ये आठ आएंगे तब ये जाके नियम पूरी होंगे जो 227 है और 311 है आप इन नियमों को सीखिए और इनको जानिये और भिक्कु बनने की 10 दिन के लिए, 15 दिन के लिए, 5 दिन के लिए टेनिंग करने का मन बनाईए जब कभी भिक्कु कही होंगे उनके साथ में देखिए कि उनकी लाइफ कैसी होती है संत की लाइफ वीना, सादू की लाइफ वीना अच्छा होता है तो आपको डिफरेंस मिलेगा मगर आप इस जानकारी को लेके कभी किसी भिक्कु या भिक्कु ने पर कोई उंगली न उठाएं मन में भी ये बात न न लाएं क्योंकि भिक्कु ने ये काम नहीं किया विने में तो ऐसा होता है या विने में तो ये कहता है भिक्कु ये काम करता है या भिक्कु ने ये नियम तोड़ा है क्योंकि आपको ये अधिकार नहीं है ये अधिकार कहने का क्योंकि बड़े भिक्कु को है जो उनसे बड़ा भिकु है, जो उनका संग नायक है, जो संग का पूरी तरह से मैनेज करता है, या एज में उनसे बड़ा भिकु है, उसका अधिकार है ये कहने का, आपका अधिकार नहीं है, अगर आपको लगता है कि किसी भिकु ने कोई नियम का पालन नहीं किया है, या को प्रणा दें, इंफॉर्मेशन दे दें, क्योंकि ये आपके नियम में आता नहीं है, यो सम्राट असोक ने बहुत सारे चीवर उतरवाए, मगर उन्होंने खुद नहीं उतारे, उन्होंने भी भिक्कु को जो बड़े भिक्कु थे, उनको ये कहा कि बहुत सारे मत यहां हो ग सेखटा करते हैं, या वेबचार करते हैं, उनको खटाना है, तो वो पर्दे में छुपे रहे हैं अपनी सेना के साथ में, और भिक्कु ही भिक्कु से सवाल जवाब करके यह पूछा, कि बताओ तुम्हें कितना धंबाता है, कितना नहीं है, जिस भिक्कु को ये समझे थे कोई बतमजी ना करें, इसलिए राजा की सेना हमाँ पर्दे के पीछे थी, यानि वहावी समराट असोक ने इस बात को ध्यान रखा, कि भिक्कु की लाइफ में भिक्कु ही बड़ा भिक्कु ही एंटर कर सकता है, उपासक नहीं कर सकता, उपासिका नहीं कर सकती, तो आप दिहान रखें, जानकर nied जभूर नहीं, जानकर इसलिए क्योंकि आपको जब भिक्कु बनेंगे तो विन्य रिखिश की नियम पहले से पता होगा, तो अच्छी तरह से आप भिक्कु बनेंगे, बढ़िया भिक्कु बनेंगे, आप और बहुत बढ़िया तरह से धम को फिल या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धमकी वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप यूटूब पर चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान गच्छामे, धम्वंशरनं गच्छामे, संखंशरनं गच्छामे, गच्छामे, धम्वंशरनं गच्छामे, संखंशरनं गच्छामे,